YES Bank अपने जून 2024 के क्वार्टर के अर्निंग्स की घोषणा शनिवार 20 जुलाई को करेगा। मार्केट पार्टिसिपेंट्स के बीच बैंक को लेकर मिली जुली राय है। वे कुछ ग्रोथ की उम्मीद तो कर रहे हैं, लेकिन आउटलुक अभी भी निराशाजनक है। Mixed performance expected. Market experts के अनुसार YES Bank एक मजबूत सालाना प्रदर्शन योय दिखा सकता है, लेकिन तिमाही प्रदर्शन को सुस्त रह सकता है। फंड्स की राइजिंग कॉस्ट इसके मार्जिन और लोन बुक ग्रोथ को प्रभावित कर सकती है, जबकि रिटर्न ऑफ एसेट्स रोअ को गहराई से देखा जाएगा। NIMs may stay flat. Net interest income NII में हाई सिंगल डिजिट ग्रोथ की उम्मीद है, लेकिन net interest margin NIMs flat रह सकते हैं। मैनेजमेंट कमेंट्री पर ध्यान देना महत्वपूर्ण होगा, खासकर भविष्य के growth outlook, loan book expansion और की शेयरहोल्डर्स द्वारा स्टेक सेल पर। Kotak institutional stake. Kotak institutional equities को नी ग्रोथ में कमी की उम्मीद है क्योंकि लोन ग्रोथ को rising cost of funds offset कर सकते हैं। बैंक ने अनसिक्योर्ड लोन्स की ग्रोथ को हाल में धीमा किया है। डिपॉजिट ग्रोथ सालाना आधार पर 21 प्रतिशत है, जो लोन ग्रोथ से आगे है। की मेट्रिक्स एंड फोरकास्ट। कोटक के अनुसार नेट इंटरेस्ट इनकम 2141.3 करोड़ रुपीस रहेगा, जो सालाना 7.1 प्रतिशत बढ़ेगा। Pre provisioning profit 902.5 crore rupees हो सकता है, जो सालाना 10.3 प्रतिशत बढ़ेगा। नेट प्रॉफिट 451.9 करोड़ रुपीस पर हो सकता है, जो सालाना 31.9 प्रतिशत की वृद्धि दिखाएगा। स्लिपेजेस में 36 बेसिस पॉइंट्स की कमी आ सकती है। Volatile NIM forecast. We expect NIM at 2.3% लेकिन इसमें इनकम बुक जब सिक्योरिटी रिसीट्स मैच्योर होती हैं तो वॉलेटिलिटी हो सकती है। रिकवरी और अपग्रेड्स में स्टेडी ट्रैक्शन दिख सकता है। अर्निंग्स इम्पैक्ट को फोरकास्ट करना कठिन है क्योंकि प्रोविजनिंग पॉलिसी की नेचर को ध्यान में रखना होगा, कोटक ने कहा। Recent stock performance. Yes Bank Limited के शेयर शुक्रवार को तीन प्रतिशत से अधिक गिरकर चौबीस रुपये और छियानवे पैसे पर आ गए और इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन अठहत्तर हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए से अधिक है। Stock पिछले सत्र में पच्चीस रुपये और छिहत्तर पैसे पर बंद हुआ था। Positive long term outlook. Yes Bank का आउटलुक सकारात्मक है, खासकर बैंक्स एसेट क्वालिटी और कैपिटलाइजेशन में सुधार के कारण। हालाँकि फंडिंग कॉस्ट्स के कारण प्रॉफिटेबिलिटी में टेम्पररी वीकनेस हो सकती है, हम Q1 फ्री पच्चीस के लिए अच्छी नंबर्स की उम्मीद करते हैं, Manish Chaudhary, head of research at Stocks Box ने कहा। Strategic focus on growth. Lower provisions और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में ग्रेजुअल रिडक्शन से बैंक्स बॉटम लाइन में सुधार की उम्मीद है।
बैंक का strategic focus priority sector lending book बढ़ाने पर है, जो रिटर्न ऑन एसेट्स ट्रेजेक्टरी को बूस्ट करेगा। ब्रांच नेटवर्क का एक्सपेंशन और रिटेल और एसएमई सेक्टर्स में नए डिसबर्समेंट्स के कारण ओवरऑल परफॉर्मेंस हेल्दी रहने की उम्मीद है, उन्होंने कहा। Brokerage recommendations. Anand Rathi shares और Stock ब्रोकर्स को YES Bank से 2185.6 करोड़ रुपीस का नेट इंटरेस्ट इनकम 8 प्रतिशत की सालाना वृद्धि की उम्मीद है, जबकि पीपीओपी 922.8 करोड़ रुपीस हो सकता है। नेट प्रॉफिट 386.2 करोड़ रुपीस रहने की उम्मीद है, जो सालाना 12.7 प्रतिशत बढ़ेगा लेकिन तिमाही आधार पर 14.5 प्रतिशत कम होगा। ब्रोकरेज ने Stock पर सेल रेटिंग दी है और 24 रुपये का टारगेट प्राइस रखा है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।